हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। बच्चों, हम कर रहे थे आपका चैप्टर या अध्याय Motion या गति, और आज हम इसमें करने वाले बच्चों एक्सरसाइज या आपके अभ्यास के प्रश्न। तो चलिए बच्चों, बिना टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं प्रश्न उत्तरों को। तो इसमें पहला प्रश्न है बच्चों आपका, an athlete completes one round of a circular track of diameter 200 metre in 40 second. What will be the distance covered and the displacement at the end of 2 minutes 20 second? यानी एक एथलीट 200 मीटर व्यास वाले वृत्ताकार ट्रैक का एक चक्कर 40 सेकंड में पूरा करता है। 2 मिनट 20 सेकंड के अंत में तय की गई दूरी और विस्थापन क्या होगा? तो उत्तर क्या है बच्चों, डायमीटर या ट्रैक का व्यास कितना है 200 मीटर, तो सरकमफ्रेंस कितना हो गया या परिधि कितनी होगी पाई डी, ठीक है बच्चों, यानी 200 पाई मीटर। फिर हो गया डिस्टेंस कवर, दूरी तय की गई 40 सेकंड में कितनी तय की 200 पाई। अब डिस्टेंस कवर कितना किया गया एक सेकंड में, यानी तय की गई दूरी एक सेकंड में कितनी होगी 200 पाई बटे 40। तो 2 मिनट 20 सेकंड में कितने सेकंड होते हैं बच्चों 140 सेकंड। तो अब इसे गुणा कर देंगे हम किससे 140 से। तो जब 140 से गुना करेंगे बच्चों में और पाई की वैल्यू पुटअप करेंगे, पाई की वैल्यू यानी बाईस बटे सात, तो हमारे पास कुल कुछ वैल्यू आ जाएगी इतनी 2200 मीटर। अब बात आती है कितने राउंड उसने कंप्लीट किए, number of rounds completed by the athlete in 140 second, यानी 140 सेकंड में कितने राउंड उसने किए, ठीक है। तो इसे 140 को डिवाइड कर देंगे हम 40 से, तो ये आ जाएगा 3.5, ठीक है बच्चों। तो क्या हुआ बच्चों, उसने साढ़े तीन राउंड उसके कंप्लीट किए, ठीक है। फिर आगे क्या कहता है बच्चों, Therefore, the final position of athlete with respect to initial position is at the opposite end of the circular track. Therefore, the net displacement will be equal to the diameter of the track which is 200 meter. यानी इसलिए एथलीट की अंतिम स्थिति प्रारंभिक स्थिति के संबंध में वृत्ताकार ट्रैक के विपरीत छोर पर है, इसलिए शुद्ध विस्थापन ट्रैक के व्यास के बराबर होगा जो 200 मीटर होगा बच्चों। फिर क्या कहता है बच्चों, therefore the net distance covered by the athlete is 2200 metre and the total displacement of the athlete is 200 metre, ठीक है। यानी दूरी जो तय की वो 2200 मीटर होगी और विस्थापन हो गया अब 200 मीटर बच्चों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो क्या कहता है, Joseph jogs from one end A to other end B of a straight 300 metre road in 2 minute 30 seconds and then turns around and jogs 100 metre back to point C in another 1 metre. What are Joseph's average speed and velocities in jogging A from A to B and B from A to C. यानी जोसेफ दो मिनट तीस सेकंड में एक सीधी 300 मीटर सड़क के एक छोर ए से दूसरे छोर बी तक दौड़ता है और फिर घूमता है और अगले एक मिनट में 100 मीटर वापस बिंदु सी तक दौड़ता है। तो ए से बी और ए से सी तक जॉगिंग में जोसेफ की औसत गति और वेग हमें प्राप्त करना है। तो पहले दोनों को एक साथ देखते चलते हैं बच्चों। तो जो दूरी या डिस्टेंस कवर किया ए से पॉइंट बी में वो है 300 मीटर बच्चों यहाँ पे, और 100 मीटर ज़्यादा हो जाएगा ए से सी में, ठीक है। अब ए से दो, ए से बी तक की दूरी वो दो मिनट तीस सेकंड में यानी डेढ़ सौ सेकंड में तय करता है, ठीक है। और जो ए से सी तक की दूरी है वो दो मिनट तीस सेकंड और एक मिनट और हो गया उसमें, यानी दो मिनट, दो, दो सौ दस सेकंड में वो तय करता है बच्चों, ठीक है। अब विस्थापन ए से बी के बीच में होगा 300 मीटर और ए से सी के बीच में होगा कितना, 300 माइनस सौ, क्योंकि वो जो बीच का डिस्टेंस है उसे हमें माइनस करना पड़ेगा। तो अब निकालना हमें औसत गति या एवरेज स्पीड, तो वो होता है total distance travelled upon total time taken. और औसत वेग या एवरेज वेलोसिटी क्या होता है बच्चों, टोटल डिस्प्लेसमेंट यानी तय की गई कुल दूरी बटे टोटल टाइम टेकन, लिया गया समय। तो ए से बी का पहले निकाल लेते हैं। ए से बी का जब निकालेंगे डेढ़ सौ, तीन सौ बटे डेढ़ सौ कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा दो मीटर प्रति सेकंड। ये क्या है, एवरेज स्पीड या औसत गति है। अब किसकी निकाल लेते हैं औसत गति, ए से सी तक की, तो चार सौ बटे दो सौ दस, ठीक है बच्चों, तो ये आ जाएगी वन पॉइंट नाइन मीटर, ठीक है। अब निकाल लेते हैं ए से बी की औसत वेग या एवरेज वेलोसिटी, तो ये कितनी आएगी, ये आएगी दो मीटर प्रति सेकंड। अब ए से सी तक की एवरेज वेलोसिटी या औसत वेग निकाल लेते हैं, तो दो सौ बटे दो सौ दस, इसे करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट नाइन फाइव मीटर प्रति सेकंड बच्चों। चलिए अब क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है बच्चों, Abdul while driving to school computes the average speed for his trip to be 20 kilometre per hour. On his return trip along the same route there is a less traffic and the average speed is 30 kilometre per hour. What is the average speed for Abdul's trip? यानी अब्दुल स्कूल जाते समय अपनी यात्रा की औसत गति 20 किलोमीटर प्रति घंटा मानता है। उसी मार्ग पर वापसी आते वक्त यातायात कम है और औसत गति 30 किलोमीटर प्रति घंटा। या अब्दुल की यात्रा की औसत गति क्या होगी? तो सबसे पहले यहाँ पर डिस्टेंस नहीं दिया गया, तो हम ये मान लेते हैं कि उसके घर से स्कूल की दूरी क्या है, डी है, और टाइम भी नहीं दिया हुआ, ठीक है। तो पहले मानते हैं स्कूल, घर से स्कूल तक जाने की दूरी के लिए टाइम टी वन लगा और वापस घर पहुंचने के लिए टाइम लगा टी टू। अब एवरेज स्पीड क्या होगी, जो टोटल डिस्टेंस ट्रैवल बटे टोटल टाइम टेकन। तो ये हमने मान लिया डी बटे टी वन, ये हो गया 20 किलोमीटर पर आवर प्रति घंटा। ये कहाँ के लिए है बच्चों, स्कूल तक के लिए है पहले।
ठीक है, फिर हो गया वापस स्कूल से घर आते दफे, तो वो क्या हो गया D upon T two is equal to thirty. अब हमारे पास दो इक्वेशन आ जाएंगी बच्चों, एक स्कूल घर से स्कूल जाने वाली ये, और एक कौन सी जो हमारा स्कूल से घर आने वाला है। ठीक है, अब एवरेज स्पीड जो एंटायर ट्रिप की, पूरे ट्रिप की निकालनी है हमें, वो भी कैसे होगी, average speed is equal to total distance, यानी पूरी पूरी जो यात्रा तय करेगी उसमें दूरी बटे टाइम टेकन में। तो जब इन्हें वैल्यूज को पुटअप करेंगे बच्चों हम, तो हमारे पास कुछ इस तरह के समीकरण आते चले जाएंगे और इसे सॉल्व करने पे ये आएगा और आखिरी में मिल जाएगा हमें 24 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी therefore average speed for the entire trip is 24 kilometre per hour, यानी इसलिए पूरी यात्रा के लिए अब्दुल की औसत गति 24 किलोमीटर प्रति घंटा है बच्चों। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, question number four. Question number four क्या कहता है बच्चों, a motor boat starting from the rest on a lake accelerate in a straight line at a constant rate of 3 metre per second square for eight, eight second. How far does the boat travels during this time. यानी एक मोटर बोट झील से आराम से शुरू होकर 8 सेकंड में 3 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर की स्थिर गति में एक सीधी रेखा में गति करती है। इस दौरान नाव की कितनी दूरी तय की। तो इनिशियल वेलोसिटी यानी आरंभिक वेग 0, अंतिम वेग हमारा हमें देखना है, त्वरण यहाँ पे दिया हुआ है तो त्वरण ले लेते हैं। त्वरण यानी एक्सेलेरेशन है 3 metre per second square. Time period कितना है बच्चों, 8। इक्वेशन हमारे पास है S is equal to U T plus half A T square. इसमें जब वैल्यू पुटअप करेंगे तो हमें डिस्टेंस मिल जाएगा, वो है 96 metre. Therefore the motor boat travels a distance of 96 metre in a time frame of 8 second. ठीक है, यानी इसलिए मोटर बोट 8 सेकंड की समय सीमा में 96 मीटर की दूरी तय करती है बच्चों। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 5 क्या कहता है, a driver of a car travelling at travelling at 52 kilometer per hour applies the brake and accelerate uniformly in the opposite direction. The car stops in 5 seconds. Another driving going at 3 kilometer per hour in another car applies his brake slowly and stops in 10 seconds. On the same graph paper, plot the speed versus time graph for the two cars. Which of the two cars traveled further after the brake were applied? यानी 52 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से यात्रा कर रही है कार का चालक ब्रेक लगाता है और विपरीत दिशा में समान रूप से गति करता है। कार 5 सेकंड में रुकती है। एक अन्य कार में 3 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से जा रही है। एक अन्य ड्राइवर धीरे ब्रेक लगाता है और 10 सेकंड में रुक जाता है। एक ही ग्राफ पेपर पर दोनों ग्राफों के लिए गति बना बनाम समय ग्राफ बनाया गया है। ब्रेक लगाने के बाद दोनों कार में से कौन सी कार आगे बढ़ी है, तो ये दोनों कारों का आपका ग्राफ है बच्चों। ठीक है, अब इसमें अगर देखेंगे बच्चों तो total displacement of each car obtained by calculating the area beneath the speed time graph, यानी विस्थापन हम, हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, जो उसके क्षेत्र है उसकी गणना करके प्रत्येक कार के वो उसमें कितना है। <clears throat> तो ये फर्स्ट कार के संदर्भ में कितना होगा बच्चों, जो ए ओ बी त्रिभुज का एरिया है, triangle of A O B, तो half into O B into O A, ठीक है। तो ओ बी की वैल्यू है 5 सेकेंड और ओ ए की है 52 किलोमीटर पर आवर, जो कि हो जाएगी 14.44 मीटर पर सेकेंड। तो जब इसे हम कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगी 36 मीटर। सिमिलरली हम सेकंड कार का भी कैलकुलेट करेंगे, उसके लिए सी ओ डी ट्राइंगल का, तो पहली वैल्यू है 10 सेकंड और दूसरी है 3 किलोमीटर पर आवर। इसे मीटर में कन्वर्ट, मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो 0.83, वैल्यू पुटअप करेंगे तो 4.15। Therefore, the first car is displaced by 36 meter, whereas the second car is displaced by 4.15 meter. Therefore, the first car which are traveling at 42 kilometer per hour displaced, uh, traveled farther post the application of brake. यानी इसलिए पहली कार 36 मीटर विस्थापित होती है जबकि दूसरी कार 4.15 मीटर विस्थापित होती है। इसलिए पहली कार जो 52 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है, ब्रेक लगने के बाद आगे तक चली जाती है बच्चों, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे होता है ये वाला पार्ट आपका वीडियो कंप्लीट। बाकी के बच्चों के क्वेश्चंस को हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में आपके। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you.